हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका the traders compass की एक और वीडियो में। I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आज bank nifty की एक्सपायरी है और अब मैं bank nifty में एक पुट ऑप्शन यहाँ पर बाय करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं सैंतालीस हज़ार तीन सौ का पुट ऑप्शन मैंने ओपन कर लिया है और जैसे ही यहाँ पर अगली कैंडल ओपन होती है बिल्कुल वैसे ही मैं यहाँ पर एक पुट बाय करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि सैंतालीस हज़ार तीन सौ का पुट ऑप्शन है और ये है स्पॉट चार्ट। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से मैं अब एक पुट यहाँ पर मैं एंट्री बनाने वाला हूँ, क्योंकि और जो लॉजिक है वो मैं आपको बाद में समझाऊंगा कि मैंने आखिर क्यों यहाँ पर एंट्री बनाई और मैं यहाँ पर क्यों एंट्री बना रहा हूँ, वो मैं आपको बाद में समझा दूंगा कि मैंने एंट्री क्यों बनाई। फ़िलहाल हम लोग जैसे ही अगली कैंडल ओपन होती है एक पुट एंट्री यहाँ पर बनाएंगे। तो चलिए अब इंतज़ार है बस अगली कैंडल ओपन होने का। जैसे ही ओपन होती है हम लोग यहाँ पर एंट्री बनाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये कम्प्लीटली साइकोलॉजिकल ट्रेड होने वाला है। तो चलिए थोड़ा वेट करते हैं। तो यहाँ पर अगली कैंडल ओपन हो चुकी है और मैंने अपनी एंट्री बना ली है। तो आप लोग देख सकते हैं 119 के अराउंड मेरी एंट्री हुई है और 104, ठीक है, 15 पॉइंट के अराउंड मेरा स्टॉप लॉस है। एक सौ उन्नीस रुपये पर मैंने एंट्री बनाई है और एक सौ चार रुपये पर मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस प्लेस है। और आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अपनी एंट्री बनाई, ये है स्पॉट चार्ट। यहाँ पर बिल्कुल साइकोलॉजिकल ट्रेड ही होने वाला है, कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने यहाँ पर ड्रॉ नहीं किए हैं। आप लोग देख सकते हैं एक ही ट्रेन लाइन ड्रॉ है, वो, वो भी काफ़ी नीचे है, ठीक है। तो यहाँ पर छः सात आठ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है अभी। तो देखते हैं कि हम लोग यहाँ पर कितना कैप्चर कर पाते हैं। मिनिमम हमें 50 पॉइंट्स तो चाहिए, क्योंकि मेरे को उम्मीद है कि यहाँ से एक थोड़ा बहुत फॉल आ सकता है और कम से कम एक बड़ी कैंडल तो हमें मिल सकती है, एक बड़ी रेड कैंडल वो हमें मिल सकती है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इस ट्रेड को बनाया है। और जो साइकोलॉजी है वो मैं आपको बाद में बिल्कुल पूरी डिटेल्स में मैं आपको समझाऊंगा कि मैंने यहाँ पर आखिर क्यों बनाया है, क्या मेरी साइकोलॉजी थी। तो चलिए अभी थोड़ा नीचे आ रहा है, ठीक है। हमारा स्टॉप लॉस अभी काफ़ी दूर है, ठीक है, अभी 104 पर है, अभी एक सौ दस नौ पर चल रहा है। तो देखते हैं कि क्या होता है, थोड़ा ऊपर नीचे कर रहा है। तो जब तक हमारा ट्रेड यहाँ पर चल रहा है तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पर ठीक है, हम लोग कॉस्ट कॉस्ट आ गए हैं और अब थोड़ा हमारी डायरेक्शन में bank nifty चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर स्पाइक आ रहा है, ओके बहुत बढ़िया। यहाँ पर ओहो बहुत गजब, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर 50 पॉइंट हमें मिल चुके हैं, बहुत ही सही मूव आया है। और यहाँ पर देखिए जो उम्मीद थी, जो जिस साइकोलॉजी के लिए मैंने यहाँ पर लगाया था वही एकदम वैसे ही मार्केट चल रहा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बहुत बेहतरीन यहाँ पर ये ट्रेड रहा है, यहाँ पर देखिए आप लोग। लेकिन, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मूव इतनी जल्दी आया कि मैं यहाँ पर एग्जिट नहीं कर पाया। ओह ओहो, ये पूरी कैंडल रिवर्स हो चुकी है और मैंने अपने ट्रेड को एग्जिट नहीं किया। तो यहाँ पर अभी मतलब ऐसा है कि ऐसी ही लाइफ है देखो trading की। उसी समय मैं राजा था और अभी देखो मैं रंक हो गया, मतलब वही हो गया, जहाँ से मैं गया था वहीं हो गया।
वहीं दोबारा से आ गया मैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर साइकोलॉजी बता देता हूँ कि मैंने आखिर ये ट्रेड क्यों बनाया था, ठीक है। मैं अभी भी बैठा रहूँगा क्योंकि और उम्मीदें हैं मेरे को कि थोड़ा नीचे तो ज़रूर आएगी मार्केट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बैठा हूँ, या तो स्टॉप लॉस लूँगा या फिर प्रॉफिट लेके निकलूँगा। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, ये यहाँ पर इस डे की ओपनिंग थी, तो यहाँ ऊपर पहले ब्रेकआउट आया तो सबने कॉल पोजीशन बनाई, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये ब्रेकआउट आया डे हाई का, तो कॉल पोजीशन बनाई। उसके बाद ये कैंडल यहाँ पर बनी, तो जो बचे हुए लोग थे उन्होंने पुट एंट्री बना ली। फिर से यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनी और इनका स्टॉप लॉस हंट करके सबको यहाँ पर कॉल में बिठा दिया कि ठीक है अब मैं कॉल में जाऊँगा। तो जो यहाँ पर पुट बना के बैठे थे वो भी कॉल में बैठ गए। और एसएल, अब आप अब बारी आती है एसएल की, तो सारे एसएल यहाँ आ गए, अब सारे एसएल यहाँ आए। तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक अपोजिट साइड का ट्रेड बना के बैठा हूँ कि हाँ यहाँ पर एक बेयरिश मूव आ सकता है, एक अच्छी बड़ी कैंडल हमें मिल सकती है। लेकिन आप लोग देखिए सब मेरे अकॉर्डिंग हुआ, लेकिन यहाँ पर मैं बुक नहीं कर पाया, ठीक है। अभी भी मैं प्रॉफिट में हूँ, अभी भी मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो या तो स्टॉप लॉस या टारगेट, तो देखते हैं क्या होता है। तो ठीक है, यहाँ पर मैंने थोड़ा बहुत अपने ट्रेड को मैनेज किया, अपनी क्वांटिटीज़ को मैनेज किया। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दूसरी कैंडल भी ओपन हो चुकी है और फिर से यहाँ पर bank nifty हमारे डायरेक्शन में चलने लग गया है। तो यहाँ पर ठीक है मूव आ रहा है। तो इस बार अगर 50 पॉइंट के अराउंड पहुँचता है तो हम लोग यहाँ पर एग्जिट होने का प्लान करेंगे। देखते हैं अगर स्पाइक स्पाइक में ऊपर निकलता है तो हम लोग वेट करेंगे, नहीं तो हम लोग सीधा एग्जिट करने वाले हैं। हम लोग बिल्कुल टाइटली यहाँ पर बैठे हैं, ठीक है। बढ़िया स्पाइक आ रहा है, ठीक है। फिफ्टी पॉइंट के अराउंड हम लोग पहुँचने वाले हैं। तो देखते हैं कि कितना हमें मिलता है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा स्पाइक आना बाकी है, ठीक है। यहाँ पर 50, ओहो ऊपर निकले, बहुत बहुत बढ़िया यहाँ पर मूव आया, आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया 90 पॉइंट के अराउंड है, ठीक है। मैं एग्जिट करने का प्लान यहाँ से करूँगा, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं और फिर मैं यहाँ पर एग्जिट कर लूँगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं वेट कर रहा हूँ, तो अगर मार्केट ऊपर निकलती है, ठीक है, थोड़ा सा अगर गिरने लगती है तो मैं यहाँ पर एग्जिट करूँगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितना, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डेढ़ सौ पॉइंट नीचे गिर चुका है bank nifty और, और नीचे गिरा, ठीक है। एग्जिट मैं करूँगा यहाँ पर, ओके। तो I have done, मैंने एग्जिट कर लिया है। बहुत बढ़िया मूव आ रहा है, ओहो आप लोग देख सकते हैं अभी भी मूव आ रहा है, लेकिन मैं एग्जिट कर चुका हूँ। तो कम से कम एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट के करीब मैंने कैप्चर कर लिया है। और यहाँ आप लोग देखिए हाई यहाँ पर 180 पॉइंट का लगा है, लेकिन मैंने डेढ़ सौ पॉइंट के अराउंड कैप्चर कर लिया है। 150 160 के अराउंड मैंने एग्जिट कर लिया और 250 पॉइंट यहाँ पर bank nifty गिर चुका है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके की साइकोलॉजी आपकी होनी चाहिए। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ मैंने साइकोलॉजी यूज़ की और साइकोलॉजिकल बेस ये ट्रेड था, आप लोग देख सकते हैं। और कितना बेहतर ये चला है, बहुत ही बेहतरीन मूव आया है और बहुत ही बढ़िया यहाँ पर हमें प्रॉफिट भी हुआ है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से मैंने कैप्चर किया, सब कुछ मैंने आपके सामने किया, एंट्री आपके सामने लगाई, एग्जिट मैंने यहाँ पर आपके सामने आपको बताया कि किस तरीके से मैंने एंट्री की। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितना बड़ा मूव आया है। हमने यहाँ पर 180 पॉइंट ईजिली कैप्चर कर लिए हैं, मात्र पाँच मिनट में हमने यहाँ पर 180 पॉइंट्स कैप्चर कर लिए हैं। तो बहुत बढ़िया ये ट्रेड रहा। I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपकी कोई भी क्वेरीज हो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। और साथ में ये भी कमेंट कीजिएगा कि आपका आज का दिन कैसा रहा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।